नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका upsc adda247 पे। तो 2 सितंबर इंडियन नेवी के लिए और न केवल इंडियन नेवी के लिए, भारत के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण दिन साबित रहा है, क्योंकि हमें भारत का पहला इंडिजीनियस मेड इन इंडिया जो एयरक्राफ्ट है विक्रांत, ये मिला है, आईएनएस विक्रांत। उसके साथ साथ हमारी इंडियन नेवी को नया फ्लैग मिला है। तो सबसे बड़ी खास बात इसमें यह भी है कि जो इंडियन नेवी का नया फ्लैग है ये इंस्पायर है कहीं ना कहीं छत्रपति शिवाजी महाराज से। ये काफ़ी बड़ी बात है। एक तरीके से इसके लिए जो न्यूज़ आर्टिकल भी पब्लिश हो रहे हैं वो कुछ इसी तरीके के पब्लिश हो रहे हैं कि हमने नए इंडियन नेवी के फ्लैग से एक तरीके से ट्रिब्यूट किया है छत्रपति शिवाजी महाराज को। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, Indian navy's new ensign pays tribute to Shivaji Maharaj. उसके साथ साथ देखिए यहाँ पर शिवाजी महाराज का जो राजमुद्रा था, जो डिस्पिक्शन था, उसको रिप्लेस किया गया है ये जो सेंट क्रॉस जॉर्ज आप देखते थे पहले इंडियन नेवी के फ्लैग में, उससे। तो इस वीडियो में हम इसी को डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर फाइनली इंडियन नेवी का जो फ्लैग है वो भी गुलामी के निशान से अब आज़ाद हो चुका है। डिस्कस करते हैं इसको, आपको बहुत कुछ नई नई चीज़ें जो है जानने को मिलेगी। इसे प्रस्तुत करता हूं मैं, मेरा नाम है सौरभ स्वामी। और आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको जरूर बता दूं कि adda247 जो एप्लीकेशन है वो आपको ज़रूर डाउनलोड करनी है। आपके एग्जामिनेशन प्रिपरेशन में काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण ये साबित होने वाली है, क्योंकि काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स जो हैं इसके ऊपर मौजूद हैं। यहीं पर आप कोर्स को भी परचेज कर सकते हैं। और यदि आप यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो pre plus mains plus CSAT तीनों के लिए काफ़ी अच्छा कोर्स जो है वो 5 सितंबर को, आने वाली 5 सितंबर को लॉन्च हो रहा है। तो इसको आप कंप्लीट इवनिंग फाउंडेशन बैच के नाम से जान सकते हैं। इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे हाईलाइट्स हैं, जैसे 900 घंटे की लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस हैं, क्विज बेस्ड लेक्चर है, e books, PDF, one to one mentorship, आपको बहुत कुछ मिलेगा इस पर्टिकुलर कोर्स में और इतनी कम प्राइस के अंदर, बहुत कम प्राइस के अंदर। तो 5 सितंबर को ये कोर्स जो है वो लॉन्च हो जाएगा। अगर आप इसको इसको एनरोल करना चाहते हैं तो Y572 जो कोड है वो आप यूज़ कर सकते हैं as a discount code, miracle code. आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा डिस्काउंट देखने को मिलेगा इस कोर्स के लिए। और साथ ही यदि आप स्टेट पीसीएस को लेकर सीरियस हैं तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छे अच्छे जो कोर्सेज हैं वो 1 सितंबर से लाइव हो चुके हैं, सिर्फ एक दिन निकला है। आप इनको भी एनरोल कर सकते हैं। फिर चाहे आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, वहाँ के पीसीएस एग्जाम से के लिए जो महत्वपूर्ण एग्जाम्स कंडक्ट की जाती है, सभी के लिए अच्छे अच्छे कोर्सेज अब लाइव हो चुके हैं, वो भी डबल वैलिडिटी के साथ में, मतलब एक साल के कोर्स में आपको 2 साल का जो फ़ायदा है वो मिलेगा। तो आप इसके लिए भी Y572 जो कोड है वो यूज़ कर सकते हैं। यदि आपको ये प्राइस हाई लग रही है तो काफ़ी कम प्राइस में आपको ये जो कोर्स है वो मिल सकते हैं। तो अगर देखिए आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बता दूं, एक वीडियो जो है वो ट्विटर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा देखा जा रहा है, वो आप सबसे पहले देखें, उसके बाद हम आगे का डिस्कशन जो है वो शुरू करेंगे।
From a small harbour police outfit at the beginning of the 17th century to one of the world's finest naval forces of the 21st century, the Indian Navy has come a long way. It is the proud custodian of a rich maritime legacy, and for years, the rank and file of the Navy has dreamt of a change in its ensign that would honor its civilizational heritage. Over the years, India's naval ensign has undergone several changes and transformed on many occasions, shedding the last remnants of the colonial past. On 2nd September 2022, the Indian Navy adopts its new naval ensign. With the national flag on the upper canton and a blue octagonal shape encompassing the national emblem sitting atop an anchor depicting steadfastness and superimposed on a shield with the Navy's motto, Sham No Varuna in Devanagari. The octagonal shape represents the eight directions, symbolizing the Indian Navy's multi-directional reach and multi-dimensional operational capability. The octagonal shape with twin golden borders draws inspiration from the seal of the great Indian Emperor, Chhatrapati Shivaji Maharaj, whose visionary maritime outlook established a credible naval fleet consisting of 60 fighting ships and approximately 5,000 men. The rising Maratha naval power during Shivaji Maharaj's period was the first to secure the coastline against external aggression.
हमें गुलामी की छोटी सी छोटी चीज भी कहीं नजर आती है, हमारे भीतर नजर आती है, हमारे आसपास नजर आती है, हमें उससे मुक्ति पानी ही होगी।
As India marks the 75th year of its independence, the new naval ensign is a step towards liberating the mind and further empowering the indomitable spirit of the sentinels of our seas, the Indian Navy.
तो ये जो वीडियो था ये आपने देखा होगा, इसमें कई अच्छी अच्छी बातें जो हैं बताई गई है। ये वीडियो जो है वो ट्विटर पे काफ़ी ज़्यादा शेयर भी किया जा रहा है और सोशल मीडिया के ऊपर भी यहाँ पर इंडियन नेवी के नए फ्लैग के लिए काफ़ी अच्छे तरीके से इसको वायरल किया जा रहा है। इसको बीजेपी ने भी शेयर किया है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि आईएनएस विक्रांत के साथ साथ ये जो नया इंडियन नेवी का फ्लैग है ये भी एक सिग्निफिकेंट साबित हुआ है आज के लिए। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बता दूं कि PM Modi ने नौसेना का जो झंडा है वो जारी किया है। सबसे पहले आपको ये बात ज़रूर ध्यान रखनी है। उसके साथ साथ जो पुराना झंडा है वो अंग्रेज़ों के ज़माने के था, मतलब एक तरीके से गुलामी की कड़ी के तौर के ऊपर उसको देखा जाता था। ऐसे में नया झंडा जो है वो नौसेना के झंडे को ज़्यादा लहराएगा, ज़्यादा गौरवान्वित करेगा। यहाँ पे आप देख भी पा रहे होंगे। और एक सिंपल चीज़ मैं आपको पहले ही बता दूं कि अगर आप गूगल के ऊपर सर्च करेंगे अभी कि फादर ऑफ इंडियन नेवी कौन है, तो आपको सबसे पहला जो नाम मिलेगा वो छत्रपति शिवाजी महाराज का मिलेगा। हालांकि इसके लिए कोई ऑफिशियल रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन एक तरीके से जो गौरवशाली इतिहास नौसेना का छत्रपति शिवाजी महाराज के टेन्योर में था वो शायद ही कहीं हमें देखने को मिला हो। हमने शायद चोला डायनेस्टी के बारे में भी काफ़ी ज़्यादा सुना है कि इंडियन नेवी का डेवलपमेंट चोला डायनेस्टी में हुआ था, बिल्कुल हुआ होगा, लेकिन जो सिग्निफिकेंस माना जाता है वो छत्रपति शिवाजी महाराज का जो टेन्योर है वो माना जाता है इंडियन नेवी के लिए, इसीलिए इन्हें फादर ऑफ इंडियन नेवी भी कहा जाता है। और वैसे भी देखिए, यदि हम फ्लैग्स की बात करते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे 1947 से लेकर 1950 तक ये फ्लैग था। ये जो क्रॉस आप देख रहे हैं, इस क्रॉस को सेंट क्रॉस जॉर्ज कहा जाता है, मतलब ये कहीं ना कहीं प्रेरित है ब्रिटिश काल से और ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन हमारे देश के लिए ये कोई इंपॉर्टेंस अब नहीं रखता क्योंकि हम 1947 में आज़ाद हो चुके हैं। ये इंग्लैंड के लिए शायद इंपॉर्टेंट रखता हो, कॉमनवेल्थ देशों के लिए शायद इंपॉर्टेंट रखता हो, लेकिन उसमें भी कई देशों ने इसको हटा दिया है, जैसे ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, कनाडा। तो 1947 से 1950 तक ये फ्लैग था। उसके बाद में यहाँ पर 1950 से लेकर 2001 तक ये फ्लैग हमें मिला इंडियन नेवी का, जिसमें भारत का झंडा जो है बाईं ओर लगाया गया और सेंट क्रॉस जॉर्ज जो है वो मौजूद था। बाद में 2001 में इसके ऊपर बड़ा चेंज आया क्योंकि उस समय एनडीए की सरकार थी, अटल बिहारी वाजपेयी जी उस समय देश के पीएम थे। इन्होंने ये जो रेड क्रॉस है इसको हटा दिया था, नेवी का सिंबल यहाँ पर लगाया था। लेकिन बाद में फिर से तब 2004 में यूपीए गवर्नमेंट आई तो फिर से रेड क्रॉस को स्थापित कर दिया गया और अशोक का जो चिन्ह है वो बीच में लगाया गया और इंडिया का जो फ्लैग है वो बाईं ओर था। तो अब तक आपने ये फ्लैग जो है वो नेवी का देखा होगा, लेकिन अब जो है इंडियन नेवी का फ्लैग बदल चुका है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये जो है ये अब इंडियन नेवी का फ्लैग जो है बन चुका है। यहाँ पर ये अष्टकोणीय सिंबल में जो नेवी का सिंबल लगा हुआ है यही प्रेरित है शिवाजी महाराज के राजमुद्रा सिंबल से, इसीलिए ये इंस्पायर करता है शिवाजी महाराज के उस गौरवशाली नौसेना के इतिहास को। तो इसीलिए देखिए, एक चीज़ मैं आपको एक बार वापस बताना चाहूँगा कि यहाँ पर ये जो आप देख पा रहे होंगे, ये जो संस्कृत में शम नौ वरुण है, ये जो लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है, क्योंकि देखिए इसका एक शाब्दिक अर्थ है। इस अष्टकोणीय प्रतीक के नीचे जो देवनागरी में नौसेना का जो सूत्र लिखा हुआ है जिसे हम बोलते हैं शम नो वरुण है, इसका मतलब होता है, इस सूत्र का जो अर्थ है वो ये है कि जल के देवता वरुण हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ हों, क्योंकि भारतीय सनातन ट्रेडिशन के अंदर, भारतीय सनातन परंपरा में वरुण को जल का देवता जो है वो माना जाता है। और अब ये जो नया फ्लैग है ये पूरा का पूरा इंस्पायर है शिवाजी महाराज के उस नौसेना के गौरवशाली इतिहास के पूरे टेन्योर से और शिवाजी महाराज की कुछ विशेषताओं से।
और नौसेना के नए प्रतीक में महान मराठा योद्धा छत्रपति शिवाजी महाराज की ढाल को एक तरीके से अष्टकोणीय सिंबल में प्रेरित किया गया है, क्योंकि नौसेना की शिखा इसी आकार में है। शिवाजी महाराज हमेशा भारतीय नौसेना के लिए प्रेरणा स्रोत रहे हैं और छत्रपति शिवाजी महाराज को भारतीय नौसेना का जनक भी शायद इसीलिए कहा जाता है, नौसेना का पितामह इन्हें कहा जाता है, क्योंकि इनका जो पूरा एक कार्यकाल है वो सिंबॉलिक टेन्योर माना जाता है भारत के लिए। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सिमिलरिटीज़ क्या क्या हैं, तो ये जो अष्टकोणीय जो आकृति बनी हुई है यही यहाँ पर प्रेरित करती है शिवाजी महाराज के उस टेन्योर को। ये राजमुद्रा है, शिवाजी महाराज की एक सिंबल है, इसी को यहाँ पर नए फ्लैग में उकेरा गया है। और ऐसा कहा जाता है कि मराठा शासक छत्रपति शिवाजी महाराज ने भारतीय नौसेना की नींव रखी थी। इन्होंने 1674 में, 1674 में इंडियन नेवी की नींव रखी थी, क्योंकि नौसेना बल की जो स्थापना है वो उसी समय शिवाजी महाराज के द्वारा की गई थी, मराठा जो सेना है उसको और भी ज़्यादा मजबूत करने के लिए। और छत्रपति शिवाजी महाराज ने समुद्र की रक्षा के लिए कोंकण और गोवा में एक मजबूत नौसेना की जो स्थापना है वो भी इसी साल करी थी। इस हिस्से को एक तरीके से अरबों, पुर्तगाली, ब्रिटिश और समुद्री लुटेरों से बचाने के लिए जो तटीय क्षेत्र है उसके आसपास में शिवाजी ने, शिवाजी महाराज ने अपने नौसैनिक अड्डों को एक तरीके से हिंदू और मुस्लिम दोनों एडमिरलों ने एडमिरल में एक तरीके से नियंत्रित करने के लिए बांट दिया था। मतलब यहाँ पर इनडायरेक्टली या डायरेक्टली आप ये मान सकते हैं कि शिवाजी महाराज की नौसेना के अंदर हिंदू और मुस्लिम दोनों शामिल थे। और इसी के साथ साथ शिवाजी महाराज ने 1657 से लेकर 58 तक कई जहाज़ों का निर्माण किया। उन्होंने प्रशिक्षित लोगों को 20 एयरक्राफ्ट तैयार करने का काम जो है वो भी सौंपा था। और जंजीरा जो तटरेखा है उस पर भी सिद्धियों के खिलाफ कई लड़ाइयाँ इन्होंने लड़ी थी जो समुद्री लुटेरे थे। और शिवाजी के बेड़े में लगभग 200 जहाज थे ऐसा कहा जाता है, और दो स्क्वाड्रन भी शामिल थे ये भी कहा जाता है। तो इसीलिए एक तरीके से सिग्निफिकेंस माना गया है छत्रपति शिवाजी महाराज को इंडियन नेवी के लिए, और आज हमें इस बात का पता चला है। तो यह है इस वीडियो का एंड। आपको ज़रूर कुछ नया जानने को मिला होगा। इसी तरह के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम आगे मिलते रहेंगे। धन्यवाद।